ये सेकंड लेक्चर है sensors and Instrumentation कोर्स का, और जो आज का टॉपिक है वो है selection of sensors, transducers and instrument. तो बेसिकली जो भी इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक हमारे पास जो भी इंस्ट्रूमेंट हैं, measuring instrument हैं या कोई इक्विपमेंट हैं, वो सबका जो एक तरह से सिलेक्शन जो क्राइटेरिया रहता है वो सबका एक तरह से कॉमन है। हाँ, अगर स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट की बात करें तो उस केस में फिर हम एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग उसको देखते हैं। ठीक है, तो अब इसको हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, और हो सकता है तो ज्वाइन बटन दबाएं, और कोई भी पत्रम पुष्पम अगर आपको कुछ करना है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप कुछ उसमें पे भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सिलेक्शन क्राइटेरिया यहाँ पर मैंने एक तरह से ब्रीफली इनको डिस्क्राइब किया हुआ है। तो सबसे पहले आते हैं जो स्टैटिक, डायनामिक और एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग बहुत सारे फैक्टर हैं जहाँ पर हम अपना जो भी इक्विपमेंट है या जो भी हमारा इंस्ट्रूमेंट है उसके लिए हम डिज़ायर्ड फिजिकल पैरामीटर देखते हैं। तो सबसे पहले आता है एक्यूरेसी। तो एक्यूरेसी भी एप्लीकेशन स्पेसिफिक होती है, है ना। तो कहीं आपको इतनी ज़्यादा एक्यूरेसी की ज़रूरत नहीं है, और कहीं पर जैसे अगर आप देखें तो अगर आप डोमेस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें और फिर डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर होता है एक्यूरेसी के केस में। तो एक्यूरेसी हमेशा हाई होनी चाहिए, है ना। प्रिसीजन ये भी हाई होना चाहिए। सेंसिटिविटी, अब सेंसिटिविटी जो है वो अगर जब हम इनपुट कोई वेरी कर रहा है, है ना, तो जब इनपुट वेरी करता है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो आउटपुट है, है ना, जो हमारा सिस्टम है या sensor है या कोई हमारा इंस्ट्रूमेंट है, वो उसको सेंस करके और एक तरह से रिक्वायर्ड आउटपुट दे। नॉइस वगैरह उसके लिए सेंसिटिव नहीं होना चाहिए कि जो इन्वायरमेंट में नॉइस है अगर उनको भी सेंसिटिव, उनके लिए भी सेंसिटिव है तो आउटपुट पे वो नॉइस भी देगा। ठीक है, तो उनके लिए सेंसिटिव ना हो, तो इस तरह का हमारा होना चाहिए। फिर उसके बाद आती है ऑपरेटिंग रेंज। तो ऑपरेटिंग रेंज में बहुत सारी चीज़ें हैं। अब आप उसको किस एप्लीकेशन के लिए यूज़ कर रहे हो। सपोज़ करो कहीं टेम्परेचर मेज़र करने के लिए आप यूज़ कर रहे हैं sensor का, तो डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए आपको मैक्सिमम फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड तक चाहिए, है ना। और अगर नेगेटिव में जाएँ तो माइनस फोर डिग्री सेंटीग्रेड तक। पर अगर आप डिफेंस पर्पज़ के लिए जाएँ तो माइनस फिफ्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड से लेके और आप सेवेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड तक का भी हो सकता है या उससे भी ज़्यादा। ठीक है, तो इस तरह से रेंज सेलेक्ट करते हैं एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग। तो आपकी जो एप्लीकेशन है sensor को जहाँ पर आप अप्लाई कर रहे हो तो उसकी रेंज है ना, तो उसके करस्पॉन्डिंग आप चूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद आता है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन का मतलब है कि स्मॉलेस्ट जो इंक्रीमेंट है इनपुट में, क्या उसको सेंस कर पाता है कि नहीं कर पाता है हमारा इंस्ट्रूमेंट, है ना। तो इसको आगे डिस्कस करेंगे। और रेजोल्यूशन जो है ये भी हाई होना चाहिए। स्पीड, और स्पीड का अपोजिट है रेस्पॉन्स टाइम, है ना, तो एक दूसरे पे डिपेंडेंट है बेसिकली। तो स्पीड का मतलब है अगर रेस्पॉन्स टाइम कम है तो स्पीड ज़्यादा होगी, है ना, अगर रेस्पॉन्स टाइम ज़्यादा है तो स्पीड ऑब्वियसली कम होगी। तो रेस्पॉन्स टाइम कम होना चाहिए और स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। अब रेस्पॉन्स टाइप के टाइम के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी डोमेस्टिक एप्लीकेशन, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन और जो हमारी डिफेंस एप्लीकेशन है, उन तीनों में हम देख सकते हैं कि जो डिफेंस वाला है वहाँ पर रेस्पॉन्स टाइम जितना कम से कम होगा, जितना वो फास्टर होगा हमारा जो भी सिस्टम है उतना ज़्यादा अच्छा है, है ना। तो इस तरह का है। ऐसे ही रिलायबिलिटी, तो रिलायबल होना चाहिए। रिलायबल जैसे ब्रांडेड हम चीज़ें खरीदते हैं तो वो इसलिए ख़रीदते हैं कि वो कुछ टाइम तक सही चलती हैं, है ना, ख़राब नहीं होती हैं। तो रिलायबिलिटी तो उसका देखना पड़ेगा कि, कि उसका फेलियर टाइम कितना, फेलियर टाइम एक तरह से कम होना चाहिए, मतलब इसको क्या बोल सकते हैं कि फेलियर टाइम अगर कम है तो मतलब जल्दी फेल हो जाएगा, है ना। तो आप इसको सेंस को समझो, रिलायबिलिटी का मतलब है जो उसकी लाइफ है, है ना, लाइफ स्पैन ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, तो रिलायबिलिटी शुड बी हाई। फिर आते हैं मेंटेनेबिलिटी। मेंटेनेबिलिटी का मतलब है कि आप एक तो जब भी अगर उसमें कुछ गड़बड़ हो तो उसको हम मेंटेनेंस करके उसको सही कर दें। दूसरा है आ, किसी एप्ली जो कोई एप्लीकेशन है कुछ इस तरह की हमारी, अगर सपोज़ करो आ, हमें अंडर वाटर यूज़ करना है, है ना, या अंडर उसको सॉइल मिट्टी के नीचे यूज़ करना है, ठीक है, या कहीं मॉइस्चर ज़्यादा है वहाँ पर यूज़ करना है, तो उसको हम उस एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग उसको हम एक तरह से रीएडजस्ट कर लें, है ना। तो मेंटेने मेंटेनेबिलिटी में सिर्फ उसका एक तरह से सर्विस ही नहीं है, उसमें बहुत सारी चीज़ आती हैं कि किसी भी एप्लीकेशन में कहीं भी अगर उसको यूज़ कर रहे हैं तो उसको ईज़िली हम एक तरह से उसके अकॉर्डिंग कंफर्टेबल बना लें, तो उसमें ये भी आता है। उसके बाद आता है कैलिब्रेशन। कैलिब्रेशन में जो भी हमारा sensor है, है ना, तो इनमें भी एक गड़बड़ ये होती है कि जब आप उसको लेंगे तो टाइम के साथ साथ उसमें जैसे कि transducer वगैरह लगे रहते हैं तो रेसिस्टेंस वगैरह होते हैं, और रेसिस्टेंस समय के साथ उनकी वैल्यू चेंज होती है। तो जब वैल्यू चेंज होती है तो उसके बाद क्या होगा, वो जो रीडिंग है वो गलत देंगे, है ना। तो कैलिब्रेशन फिर प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट के साथ उसको कैलिब्रेट कर लेते हैं, तो कैलिब्रेशन वाली भी फैसिलिटी होनी चाहिए, ठीक है।
कॉस्ट ऑब्वियसली मिनिमाइज होनी चाहिए। नेचर ऑफ आउटपुट, अब डिपेंड करता है कि आप जो sensor का आउटपुट है उसको अगर आप माइक्रो प्रोसेसर को या माइक्रो कंट्रोलर का दे रहे हो तो डिजिटल आउटपुट चाहिए, है ना। और अगर उसको नहीं दे रहे हो, आप उसको डायरेक्टली कंट्रोल कर रहे हैं तो एनालॉग से ही काम चल जाएगा। तो नेचर ऑफ आउटपुट मतलब एनालॉग चाहिए या आप डिजिटल चाहिए, है ना। तो इससे आपको देखेंगे। उसके बाद आते हैं लीनियरिटी। लीनियरिटी एक तरह से जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है उसको प्रेडिक्टिव जो उसकी है ना प्रेडिक्टेबिलिटी है, है ना, वो उसको थोड़ा सा बढ़ा देती है। तो अगर इंस्ट्रूमेंट हमारा लीनियर है तो इजीली उसको हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि किस तरह का आउटपुट देगा। जैसे कि ओम्स लॉ, ओम्स लॉ में अगर आपको पता है कि वन वोल्ट पे वो जो करंट दे रहा है वन एम्पियर या वन मिली एम्पियर दे रहा है, तो फिर टू वोल्ट पे टू मिली एम्पियर देगा, है ना। तो इस तरह का, तो लीनियर रीजन जितनी ज़्यादा बड़ी होगी उतना ज़्यादा अच्छा है। अगर नॉन लीनियर होता है तो नॉन लीनियर के केस में उसको एक तरह से उसका जो उसकी एक्यूरेसी है वो एक अफेक्ट होती है। दूसरा है उसको आप प्रिडिक्ट भी नहीं कर सकते हो कि आउटपुट जो आ रहा है वो सही आ रहा है या गलत आ रहा है। तो एक्यूरेसी से मतलब वही है बेसिकली, पर आउटपुट है अनप्रेडिक्टेबल हो जाता है, है ना। अगर जो नॉन लीनियर ज़्यादा है तो और ज़्यादा उसका गड़बड़ आउटपुट आएगा। इन्वायरमेंटल कंडीशन, तो हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है जो हमारी स्पेसिफिक एप्लीकेशन है इन्वायरमेंट की, जैसे मैंने डिस्कस किया कि कहीं पर मॉइस्चर ज़्यादा है ना, रेनी इस तरह का कुछ रहता है, कहीं पर टेम्परेचर ज़्यादा है, कहीं पे आपका आइस इस तरह का है, जैसे हिमालय पे कहीं यूज़ कर रहे हैं, है ना, चाइना बॉर्डर पे, तो उस केस में उस पार्टिकुलर इन्वायरमेंट के लिए कि हमारा जो इंस्ट्रूमेंट या जो हम sensor यूज़ कर रहे हैं वो प्रॉपरली वर्क करेगा कि नहीं करेगा, उसके लिए भी हमें देखना पड़ता है। फिर आता है इंटरफेसिंग। इंटरफेसिंग अब दो चीज़ हैं, एक जब हम कोई अपना माइक्रो प्रोसेसर या किसी कंप्यूटर के साथ अगर कनेक्ट कर रहे हो डिवाइस को, तो डायरेक्टली कनेक्ट हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो इसका मतलब है उसमें सारी चीज़ें जो इंटरफेसिंग डिवाइस वगैरह सब कुछ है वो सब कुछ उसके अंदर ही हो, आगे से अलग से हमें कोई और सर्किट ऐड ना करना पड़े। जैसे कि मैंने बताया एक पिछले लेक्चर में कि मोटर के लिए जब अगर माइक्रो कंट्रोलर से मोटर यानी एक्चुएटर को कंट्रोल कर रहे हो तो एक ड्राइवर की ज़रूरत पड़ती है। तो ड्राइवर क्या है, वो इंटरफेसिंग है हम दोनों के बीच में। फिर आते हैं साइज़ एंड वेट। वेट जितना कम होगा उतना अच्छा है, साइज़ वो भी कम होगा उतना अच्छा है, जितना कॉम्पैक्ट होगा उतना अच्छा है, है ना। तो उसको आप कहीं भी, और अगर आपका बड़ा सर्किट भी है और बाकी जो कंपोनेंट हैं sensor और इस तरह के वो साइज़ में बड़े कॉम्पैक्ट हैं, वेट में भी कम है, तो उसको आप कहीं भी इजीली यूज़ कर सकते हो। फिर जो लास्ट पॉइंट है सिक्सटीन, वहाँ पर है पावर डेसिपेशन। तो जो पावर डेसिपेशन है वो भी मिनिमम होना चाहिए।
ठीक है, तो अब आगे से उनको थोड़ा सा विस्तार से देख लेते हैं। तो जैसे कि आपने ट्वेल्थ में स्टडी किया है एक्यूरेसी और प्रिसीजन का, तो एक्यूरेसी का मतलब है जो भी ट्रू वैल्यू है, जैसे यहाँ पर सेंटर जो है ये ट्रू वैल्यू है, तो अगर सारी वैल्यू इस ट्रू वैल्यू के ही आसपास आ रही है, है ना, तो इसका मतलब है एक्यूरेसी अच्छी है, हाई एक्यूरेसी है। प्रिसीजन, प्रिसीजन है रिपीटिव, एक तरह से रिपीट करना बार बार, अगर वो एक ही आप इनपुट दे रहे हो और उस पर आउटपुट जो आ रहा है बार बार सेम आ रहा है, बार बार रिपीट कर रहा है, तो इसका मतलब है आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो प्रिसाइज है। अब एक्यूरेसी और प्रिसीजन दोनों ये अलग अलग चीज़ें हैं। प्रिसीजन का मतलब है वो कितने बार जो आउटपुट है उसको रिप्रोड्यूस कर रहा है, है ना, तो उसको एक बार रिपीट कर रहा है, कितनी बार बार रिपीट कर रहा है। तो यहाँ पर जैसे देख रहे हैं, यहाँ पर जो प्रिसीजन है वो तो अच्छा है इंस्ट्रूमेंट का कि बार बार एक वैल्यू को रिपीट कर रहा है, पर एक्यूरेट नहीं है। एक्यूरेट तब होगा जब ये ट्रू वैल्यू यहाँ पर आएगा। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ये अगर देखा जाए तो एक्यूरेसी मॉडरेट है, है ना, एक्यूरेसी यहाँ पर क्या है, मॉडरेट है, पर जो रिपीट जो करने वाला है यानी प्रिसीजन है वो कम है। यहाँ पर देखोगे यहाँ पर एक्यूरेसी भी कम है, सारी वैल्यू जो है स्कैटर्ड है, अलग अलग वैल्यू आ रही है हर बार, है ना, और प्रिसीजन भी जो है वो बार बार एक आउटपुट नहीं दे रहा, अलग अलग आउटपुट दे रहा है, वो भी यहाँ पर कम है। नेक्स्ट है सेंसिटिविटी। तो सेंसिटिविटी को हम एक तरह से देख लेते हैं कि ratio of the change in output to a unit change of the input. ठीक है, तो आउटपुट हमें किस तरह का चाहिए और किस लेवल का हमें एक तरह से इंस्ट्रूमेंट, जैसे मैंने पीछे डिस्कस किया है ना, तो नॉइस के साथ सेंसिटिविटी तो नहीं है कि अगर कहीं नॉइस इन्वायरमेंट में यूज़ कर रहे हैं और वहाँ पर भी जो इन्वायरमेंट की जो नॉइस है वो भी हमारी आउटपुट पे आ रही है, sensor के आउटपुट पे आ रही है, तो उस केस में हमें उसको देखना पड़ता है। तो यहाँ पर बेसिकली जो है हम देखते हैं कि हमारा जो एक तरह से जो इनपुट है वो कितना जल्दी चेंज हो रहा है। बेसिकली फ्रिक्वेंसी से रिलेटेड है। अगर इनपुट कुछ फास्ट चेंज हो रहा है और हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वो उसको सेंस नहीं कर पा रहा है ना, परसीव नहीं कर पा रहा, तो फिर हमारा इंस्ट्रूमेंट ख़राब है, है ना। फिर हमें ऐसा इंस्ट्रूमेंट चाहिए कि जिससे वो क्विकली उसको है ना एक तरह से सेंस कर ले, तो फ्रिक्वेंसी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर एक तरह से इसको सेंसिटिविटी में भी ले सकते हैं और इसको फ्रिक्वेंसी रेस्पॉन्स में भी ले सकते हैं। फिर उसके बाद आता है operating range. Operating range maximum minimum value है पैरामीटर की जिसको मेजर कर सकता है, है ना। तो ये शुड भी जो ऑपरेटिंग रेंज है वो वाइड होनी चाहिए और डिपेंड करता है हमारी एप्लीकेशन क्या है। फिर उसके बाद आते हैं रेजोल्यूशन पे। रेजोल्यूशन हाई होना चाहिए, तो स्मॉलेस्ट इंक्रीमेंट है इंस्ट्रूमेंट का जिसको वो डिटेक्ट कर सके और डिस्प्ले कर सके, है ना, या आउटपुट दे सके। ज़रूरी नहीं कि डिस्प्ले करना है sensor से, उसको हमें फीड कराना होता है किसी कंट्रोल माइक्रो कंट्रोलर या कंप्यूटर में, है ना, तो उसको वो सेंड कर सके।
फिर रेस्पॉन्स टाइम हमने डिस्कस कर लिया, रिलायबिलिटी, तो इसमें एक टर्म है मीन टाइम टू फेलियर, तो एवरेज टाइम है फेलियर का। तो ये कंपनी बना कर देती है, तो कंपनी चेक करती है अपने कुछ इंस्ट्रूमेंट, रैंडम इंस्ट्रूमेंट उठा लेती है और उसके बाद उनको फिर कंटिन्यूस यूज़ करती है और उसके बाद देखती है कि वो कितने टाइम के बाद, तो आवर में बताते हैं कि इसकी वर्किंग जो है आवर में इतने आवर ये कंटिन्यूस वर्क कर सकता है। तो मीन टाइम निकालते हैं उसका फेलियर का, को कुछ इंस्ट्रूमेंट लेके और उनका फिर मीन टाइम और मीन टाइम टू फेलियर निकालते हैं। तो ये हमेशा हाई होना चाहिए, इससे क्या है हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है रिलायबल है, ज़्यादा टाइम काम करेगा, उसकी एज बढ़ जाएगी, है ना। फिर मेंटेनेबिलिटी, इसको भी हम डिस्कस कर चुके हैं। कैलिब्रेशन, तो कैलिब्रेशन है, बहुत सारे रीज़न है, है ना। तो जैसे कि हमने बताया, तो यहाँ पर एक ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट का मतलब है कि जो टाइम टाइम के साथ क्या होता है, जो आउटपुट है वो वेरी करने लगता है। तो जैसे मैंने बताया कि इंस्ट्रूमेंट के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट हैं, उसमें रेसिस्टर भी है और इस तरह के और भी कंपोनेंट हैं, उनकी वैल्यू चेंज होती है। तो वैल्यू चेंज होती है तो आउटपुट ऑब्वियसली चेंज होगा, ठीक है। तो उसको बार बार हमें कैलिब्रेट करना पड़ता है। कैलिब्रेट करने का मतलब है जब भी वैल्यू चेंज हो तो उसको फिर हम एक प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट लेके आते हैं। तो हमारे पास जब भी हम कहीं measuring instrument के बाद बात करें तो इंडस्ट्री में दो तरह के होते हैं। एक होता है हमारा प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट, तो प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट को एक अलग स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट के साथ उसको कैलिब्रेट किया जाता है। फिर प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट से जितने भी हम बाकी के इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं, है ना, तो उनको बोलते हैं सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट, जिनको हम यूज़ में लाते हैं, जिनसे हम मेजरमेंट या इस तरह का हम कुछ करते हैं। तो उस प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट के साथ हम बार बार प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट के साथ हम उसको कैलिब्रेट करते हैं, ठीक है, कि दोनों को सेम इनपुट देंगे और देखेंगे कि आउटपुट दोनों का सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो प्राइमरी जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है उसका जो आउटपुट है उसको ही फिर हम उसमें कुछ चेंज करेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें चेंज करने के लिए इंस्ट्रूमेंट में, है ना, और उसमें उसको हम जो ड्रिफ्ट है उसको हम मिनिमम करने की कोशिश करते हैं। कॉस्ट का हो गया, नेचर ऑफ आउटपुट हो गया जो मैंने डिस्कस कर लिया है पीछे। उसके बाद लीनियरिटी, ये लीनियर, ये वाला जो कर्व है ये वाला लीनियर है, आइडल कर्व है, पर बहुत सारे केस हैं कि जो हम sensor वगैरह या कुछ इस तरह के हम डिवाइसेस यूज़ कर रहे हैं तो वो नॉन लीनियर भी शो करते हैं। फिर हमें वो देखना पड़ता है कितना नॉन लीनियर है, ठीक है, और उसके हिसाब से फिर हमें वहाँ पर उसको एक बार हम एक बार उसको अगर हमें कैलकुलेशन, अगर ऑटोमेटिक कैलकुलेशन है तो उसमें हम फिर हम उसको कंसीडर करते हैं, अगर नहीं है तो फिर देखते हैं कि कितना ये एक तरह से डेविएशन, कितनी वैल्यू जो है उसको कितनी डेविएट होती है, कि इस पॉइंट पे कितनी डेविएट होगी, इस पॉइंट पे कितनी डेविएट होगी, है ना। तो इस तरह से हम उसको, तो वो सब मिलेगा आप उसकी डेटा शीट होती है, जो भी आप इंस्ट्रूमेंट लेते हो, चाहे इवन डायोड भी लो तो उसकी भी एक डेटा शीट है। तो आप कोई भी डायोड का नंबर है उसको डालोगे और उसकी डेटा शीट से डालोगे, उसकी डेटा शीट आ जाएगी और उसमें सारी प्रॉपर्टी आ जाएंगी उस पार्टिकुलर डायोड की। तो ऐसे ही हर sensor की एक डेटा शीट है, इंडस्ट्री प्रोवाइड करती है कि उसमें क्या-क्या है। तो जब जब उसको आप यूज़ करेंगे इंस्ट्रूमेंटेशन में, कोई इंस्ट्रूमेंट बनाने के लिए, तो उस डेटा शीट को हम पढ़ते हैं और उसको देखते हैं कि आउटपुट में आ, किस तरह की एरर आ सकती है। तो plus minus five percent, plus minus ten percent ऐसा भी हो सकता है, कुछ इस तरह का भी है। तो वो एक एवरेज लगा के वो देते हैं, तो इस तरह का भी होता है। जैसे कि रेसिस्टेंस की अगर वैल्यू देखो तो उसमें plus minus five percent, plus minus ten, plus minus twenty percent, इस तरह की तीन वैल्यू में आता है, है ना। तो ऐसे ही sensor के केस में भी है। तो सारे sensor नहीं, पर कुछ sensor के साथ है कि वहाँ पर जो है उनका जो आउटपुट है वो लीनियर नहीं होता, ठीक है, या लीनियरिटी से वो डेविएट होता है। तो डेविएट होता है तो उसमें प्लस माइनस वैल्यू मेंशन करके देते हैं। इन्वायरमेंटल कंडीशन हमने डिस्कस कर ली है, इंटरफेसिंग ये भी हमने डिस्कस कर लिया, साइज एंड वेट, ठीक है, ये भी डिस्कस कर लिया, और पावर कंजम्पशन ये भी हमने डिस्कस कर लिया। अब इस पे बेस पे कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो ये लास्ट ईयर ये एग्जाम में आए हुए हैं, what are the criteria to choose a sensor. तो क्राइटेरिया में आप ये फिफ्टीन सिक्सटीन जो भी हैं पॉइंट, इनको आप दे देंगे, और जो जितने नंबर से पूछा गया है, दो नंबर का पूछा गया है तो बस ये क्राइटेरिया लिख के और उसके आगे ये should be minimum और ये वो सब इस तरह का लिख दोगे। हाँ, अगर ज़्यादा मार्क्स में पूछा गया तो फिर एक्सप्लेनेशन भी देना पड़ेगा। नेक्स्ट है, what do you understand by linearity, accuracy, precision and resolution for an instrument. तो ये भी मैंने डिस्कस कर लिए हैं, और उसके बाद आप बुक की हेल्प भी ले सकते हो, और ये नेट पे भी इजीली भी मिल जाएंगे। तो resolution for a measuring instrument या sensor इस तरह का भी लिख सकते हो। ऐसे प्रिसीजन के लिए लीनियरिटी, एक्यूरेसी, प्रिसीजन, ये सब ये थोड़ी कॉमन चीज़ें हैं, ठीक है। और ये सब अपनी जो कॉपी है उसमें ये नोट करते रहना। तो जब ये पहला वाला क्वेश्चन आप इसको लिखोगे, इसको डिस्क्राइब करोगे, तो बाकी के ये चार, ये जो सेकंड क्वेश्चन है ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली उसमें कवर हो जाएगा। बस यहाँ पर क्वेश्चन बनाना है कि आपको फोकस करना पड़ेगा कि लीनियरिटी, एक्यूरेसी, प्रिसीजन, इनको आपको इस तरह के जो हैं इनकी आपको एज पर डेफिनेशन भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए इस वीडियो को यहीं रोकते हैं। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, और अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए इसको यहीं रोकते हैं। Thank you.